हेलो फ्रेंद्स, वेलकम टु शिवानिस किचन आज मैं आपके साथ निविय क्रीम के बहुती अमेजिंग ब्यूटी हैक्स शेयर करूँगी जो कि शायद ही आपने पहले कभी सुने और देखे होंगे ये निविय क्रीम हमारी स्किन पर मौसराइजर का काम करती है और इस्पेशली सर्दियों में जो हमारी स्किन भहुँजदा ड्राइ और रफ हो जाती है ये उसे भीगदम सॉफ्ट और स्मूध बना देती है प्लस इस क्रीम की खास बात ये है कि ये हर तरीके की स्किन पर सूट करती है ये क्रीम आपको मार्केट में बहुती इसली मिल जाएगी या फिर चाहें तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं इसे परचेस करने के लिंग मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है तो आएए निव्य क्रीम की अमेजिंग ब्यूटी हैक्स बनाना शुरू करते हैं तो जब ही कभी हम मेकप स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम अपनी स्किन पर प्राइमर अप्लाई करते हैं तो इसके लिए हम एक बोल में थोड़ी सी निव्य क्रीम ले लेंगे और अब हम इसमी थोड़ा सा अलोवीरे जेल डालकर दोनों चीज़ों को अच्छे से मेक्स कर लेंगे तो यह मैंने दोनों चीज़ों को अच्छे से मेक्स कर लिया है तो अब हम इसमी थोड़ी सी क्रीम लेंगे और इसे फेस पर इस तरह अप्लाई करेंगे आप इस cream को as a primer अपने makeup से पहले apply करें और आप देखेंगे कि आपको जो foundation है वो आपकी skin में बहुत यच्छे से blend हो जाएगा प्लस आपके चेहरे पर एक अलगी तरीकी की shine आ जाएगी कुछ लोगों का knees और elbows का color बहुत dark होता है तो इसके लिए हम थोड़ी सी cream लेंगे और इसमें यह थोड़ा सा coconut oil डाल कर दोनों चीज़ों को अच्छे से mix करेंगे तो यह आप हैंप थोड़ी सी cream लेंगे और इसे अपने knees और elbows पर 2-3 मिनट अच्छे से massage करेंगे दो-तीन मिनिट अच्छे से मसाज करने के बाद आप इसे किसी भी गीले टावल से पोच दे और इसके रेगुलर यूज से आप देखेंगे कि आपका जहाँ जहाँ भी डिस्कलेरेशन है वो दीरे-दीरे खतम हो जाएगा सर्दियों में हमारे होट भौज़ादा ड्राई और चैप्ड हो जाते हैं तो इसके लिए हम थोड़ी सी निविय क्रीम लेंगे और इसमें ये थोड़ी सी चीनी डालकर दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे तो यह मैंने दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर लिया है तो यह हमारे लिप स्क्रब बन कर तयार है तो अब हमें थोड़ा सा स्क्रब लेंगे और अपने लिप्स पर इसे आदा ये एक मिनट तक जेंटली मसाज करेंगे ऐसा करने से आपके होटों की सारी डेड़ स्किन रिमूव हो जाएगी और आपके होट एकदम सौफ्ट और स्मूध हो जाएगे और अगर आप इसे हफते में दो से तीन बार यूज़ करेंगे तो आपके होटों का कालापन भी दूर हो जाएगा और आपके होट एकदम पिंग हो जाएंगे जब भी कभी हम अपने फेस पर फाउंडेशन लगाते हैं तो थोड़ी देर बादी हमारी स्किन भौशा दर ड्राह हो जाती है प्लस हमारे फाउंडेशन के पैचेस हमारे फेस पर दिखाई देने लगते हैं तो इससे बचने के लिए हम थोड़ी सी क्रीम लेंगे और आप जो भी फाउंडेशन यूज़ करते हैं इसमें 2-3 ड्रॉप्स फाउंडेशन के आड़ कर देंगे और दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे तो यहां दोनों चीज़ अच्छे से मिक्स हो गई है तो अब हम यह थोड़ा सा फाउंडेशन लेंगे और इस अपने face पर इस तरह apply करेंगे इस foundation को यूज़ करने के पाद आप देखेंगे कि आपका foundation इस skin में बहुत अच्छे से blend हो गया है प्लस इस skin पर बहुत ज़ादा glow आ गया है कभी-कभी हमारे चेहरे पर बहुत ज़ादा acne और pimples हो जाते हैं और हम लोग को समझ नहीं आता कि हम क्या करें तो इसके लिए हम एक बोल में थोड़ी सी निवय क्रीम ले लेंगे और इसमें ये पांच्छे डॉप essential oil की डालकर दोनों चीज़ों को अच्छे से mix करेंगे essential oil में antioxidant properties होती है जो कि हमारे acne और pimples जैसी problem को दूर कर देती है तो यहां मैंने दोनों चीज़ों को अच्छे से mix कर लिया है तो अब हमें थोड़ी सी cream लेंगे और इसे अपने acne और pimples पे इस तरह apply करेंगे आप इस cream को अपने face पर rose apply करें trust me guys आपके acne और pimples की problem एकदम solve हो जाएगी कुछ लोगों की आँखों के चारों तरफ dark circles होते हैं और उन्हें समझ नहीं आता कि हम क्या करें तो इसके लिए हम थोड़ी सी निविया cream लेंगे और इसमें एक vitamin oil का capsule add करेंगे ये vitamin oil का capsule आपको किसी भी medical store से बहुती easily मिल जाएगा और अब हम दोनों चीज़ों को अच्छे से mix करेंगे vitamin oil हमारी skin पर भहुँजादा glow लाता है साथी हमाई dark circles की problem को भी एकदम दूर कर देता है तो यह मैंने दोनों चीज़ों को अच्छे से mix कर लिया है तो अब हम इसमें से थोड़ी सी cream लेंगे और इसे आखों के चारों तरफ इस तरह अच्छे से मसाज करेंगे आप इस cream को इस तरह दिन में दो बार apply करें और आप देखेंगे कि कुछी दिनों में आपके dark circles से एक्टम गायब हो जाएंगे हर कोई चाता है कि उसकी skin एकदम glowing हो तो इसके लिए हम थोड़ी सी cream लेंगे और इसमें 3-4 drop almond oil की डालेंगे और दोने चीज़ों को अच्छे से mix करेंगे तो यहां मैंने दोने चीज़ों को अच्छे से mix कर लिया है तो अब हम थोड़ी सी cream लेंगे और इस अपने face और neck पर अच्छे से इस तर एप्लाइ करेंगे आप इस cream को दिन में 2 बार एप्लाइ करें और आप देखेंगे कि कुछी दिनों में आपके skin बहुत जादा glowing हो जाएगी आप इस nevya cream को as a night cream भी उसकर सकते हैं तो उसके लिए आप थोड़ी सी cream लें और इसमें थोड़ी सी glycerinate करें और दोने चीज़ों को अच्छे से mix कर लें तो यह दोने चीज़ा अच्छे से mix हो गई हैं तो अब हम थोड़ी सी cream लेंगे और इसे रात को अपने face और neck पर इस तरह अप्लाइ करेंगे इस cream के regular use से आप देखेंगे कि आपकी skin बहुत जादा soft और सपल हो जाएगी सर्दियों की एक बहुत दी common problem है कि हमारी एडियां फटने लगती हैं तो उसके लिए हम थोड़ी सी cream लेंगे और इसमें थोड़ी सी weseline डालकर दोने चीज़ों को अच्छे से mix करेंगे तो यह दोनों चीज़ें अच्छे से mix हो गई हैं तो अब हम थोड़ी सी cream लेंगे और इसे अपनी एडियों पर इस तरह apply करेंगे और इसे इस तरह gently 3-4 मिनट अच्छे से massage करेंगे और इसके regular use से आप देखेंगे कि आपकी खटी एडियां एकदम soft हो जाएंगी हर कोई चाता है कि उसकी skin एकदम clean और healthy हो तो इसके लिए हम थोड़ी से निविया cream ले लेंगे और इसमें यह थोड़ी सा शहेद डाल कर दोनों चीज़ें को अच्छे से mix करेंगे शहेद हमारी skin को exfoliate करता है साथ ही हमारी skin को healthy बनाता है तो यह दोनों चीज़ अच्छे से mix हो गई है तो अब हम यह थोड़ी सी cream लेंगे और इसे face पर इस तरह apply करेंगे और इससे 2-3 मिनट तक face पर अच्छे से massage करेंगे और आप देखेंगे किसके regular use से आपकी skin बहुत जादा healthy हो जाएगी सर्दियों में हमारे cuticles और हमारे hands बहुत जादा dry हो जाते हैं तो इसके लिए आप इस तरह थोड़ी सी cream लें और अपने हाथों पर इस तरह से gently massage करें इसके regular use से आप देखेंगे कि आपके हाथों की सारी dryness चली जाएगी और आपके cuticles और hand दोनों बहुत जादा soft और smooth हो जाएगे तो यह थे हैं हमारे बहुत ही amazing से निविय क्रीम hacks and I hope कि यह वीडियो आपको जरूर पसंद आया होगा तो guys आप भी स्क्रीम को जरूर यूज कीजेगा क्योंकि तभी आपको पता लगेगा कि यह कितनी effective है तो आप भी एक बार try जरूर कीजेगा और मेरे को comment section में comment करके जरूर बताइगा कि आपको मेरी hacks कैसे लगे और मेरी वीडियो को like और share करना ना भूलिएगा और मेरे चैनल को subscribe जरूर कीजेगा धन्यवाद